हेलो दोस्तों वेलकम टो यूट्यूब चैनल एजुकेशन सनिमा आज हम एजुकेशन सनिमा पर एक्सल टूटूरियल की तीसरी वीडियो को लेकर आपके सामने आए और इस सीरीज में हम नंबर के गुरूप पर बात करेंगे ठीक है होम टैप पर यह हमारे पास नंबर का कॉपी करना बता देता हूं कि मुझे डॉश्ट में नंबर कॉपी करने यहीवälle सेम नंबर सें जा कोई वी सील सेम कमांड अभू फॉंक्शन अभू कापी करने इसको सीधन कर दिया ठीक है यह सेलेक्शन लिख सी कर दी अगर आपने इसकी सीरीज नीचे लेकर जानी है ओ टू-3-4-5-6 तो इसके लिए आप क्या करना पड़ेगा चैन्ट्रोल पकड़के उसको सिलेक करना पड़ेगा जैसे ये इस तरह ठीक है आपने चैन्ट्रोल पकड़के उसको सिलेक कर लिया इसके बाद अगर मैं आपसे कहूं कि मेंरे पास 20 डॉलरस है तो यह कैसे होगया यह क्या चमतकार हुआ ठीक है तो यह चमतकार यहां से हुआ है यह 20 डॉलरस का साइन जो है गिहर से आया वो इधर से आया यह देखें यहां पर इस sheet पर पहले किसी ने ठीक है अगर मैं आपसे कहता हूं के मेरे पास $20 है ये देखें अब कैसे परस लेगा $20 है इसका symbol किदर से आएगा तो इसका symbol मेरे पास number के option number के command से आएगा यहां पर $20 ठीक है कि इसको बंद करने के लिए इसके डैसिमल हम क्या करते हैं डिक्रीज कर देते हैं डैसिमल को ठीक है पॉइंट के बाद के नंबर्स हम क्या करते हैं डिक्रीज कर देते हैं और यहां से हम इसको क्या करते हैं इंक्रीज कर देते हैं इसी तरह अगर मेरे पास लिखा हुए 34 तो what is 65 क्या है मेरे पास 65 तो मैं इसके लिए क्या करूँगा 65 योरो ठीक है वो यहां से उसके सिंबल लाके उसको शो करना शूरू करतूंगा और उसकी ये जनरेशन इस तरह कंप्लीट हो जाएगी ठीक है इसमें और ही बहुत सारी करिंसी हैं नीचे चाइनीज है, फ्रेंच है, ठीक है, मोर अकाउंटिंग फॉर्मेट्स में जाकर, फिर आप इसके और भी सिम्बल से डिक सकते हैं, अमेरिकन है, आजरबाइज जान है, बाइचके रहे हैं, नीचे जाकर, सारे रूपीज है, पर इंडियन रूपीज हैं, पाकिसानी है, बंग लेकिन अभी लॉक डाउन चल रहा है तो आपने क्या कर दिया कट डाउन कर दिया ठीक है सेलरी पे आप इसकी सेलरी को कट करके कितनी कर रहो कि आपको जो हम 1000 रुपए दे रहे थे सेलरी अब हम आपको कितनी दे रहे हैं उसका 75 को मैं नॉर्मल डेसिमल में लिखता हूं तो म बनेगी मेरे पास कि 1000 इंटू यह डेसिमल ठीक है यह यह आगे 750 थाउन का अगर मैं 75 परसेंट निकाल हूं तो वो कितना बनेगा मेरे पास 750 मैं उसको देता हूं 750 रुपी जब लेकिन अब वो उसको समझ नहीं आरी बात या मुझे शो करना नहीं आ रहा मैं उसको कैसे बत भारता बाद हूंगा ठीक है यह वाला option select कर लूँगा इसका इसकी short form क्या है control shift और percentage अगर आप यह करते हैं तो आपका यह जो cell है particular किसमे चेंज जाएगा percentage वाले में ठीक है percentage भी हो गया यह भी currency वाला format भी हो गया इसके बाद अगर मैं comma वाली format में जाओं तो इसके लिए म यह इसे भी जादा कर लिए यह मैंने कर लिया इसको ठीक है 12 million 12 million है यह 1.2 million है ठीक है 1.2 million है अब इसमें अगर मैं यह चाहता हूं कि यह जो मुझे शो हो यह स्थारा शो नहीं हो यह मुझे समझ नहीं आ रहा है इसको मैं comma style में शो करना चाहरा हूं तो मैं यहां से जाओंगा मैंने क्या से लगकर लिया comma style जो कि 1000 के separators लगा रहा होता ह है ठीक है अब मुझे पता चल गया कि 1 million और 20 lakhs है ठीक है यह 200,000 के सकते हैं clear हो गया आपको पर्सेंटेज पर बात चली गई आपको currency को भी currency के भी symbols आपको लगाना आ गए ठीक है अगर एक मेरे पास कोई value माइनस में दीवी होती है माइनस में option होता है तो मैं उसके लिए अब क्या करूँ ठीक है या तो अब जैसे एक particular cell में में पास value लिखी है minus 25 लेकन मैं नहीं चाहता कि यह मेरे पास किसमे show हो minus में show हो तो मैं इसके दो तरीक है या तो मैं इसको क्या करदाऊ सॉरी या तो मैं इसको क्या करऊंगों bracket लगां और बाहर भी क माइनस लिखं printed तो यह तो फिर प्लस जोगा मैंस तरह भी एक हो अवा घड़ सकता लेकिन मैं यह नहीं चाहरा मैं यह इतने लबे काम को नहीं करना चाहरा मैं चाह800 के यहां पर मेरे पास माइनस जनरेट नहीं हो तो मैं इसके लिए क्या करऊंगा इसे को मैं select करूंगा और यहां से मैं format में जाके number के format में जाके यहां से मैं इसको यह ले लूँगा ठीक है और इसकी decimal places भी अगर इसमें saja हैं तो वůj decimal भी इसके खुद यहां से generated कर देगा ये देंकर रहे हैं यह देक्ट कर रहा है तो मुझे यहां पर एक इंडिकेशन मिल जाएगी कि भाईया अब आपना ठीक कर लें ठीक है इसके बाद टाइम है टाइम में भी हमारे पास बहुत सारे आप्शन आगे जाके खुल जाते हैं ताइम में यह देखे हैं हमारे पास एक मेंशन यह इस तरह का भी है कि अगर मैं इसको 24 आर्ट में लूँ तो इसके लिए मेरे पास यह वाला फॉर्मेट है ठीक है जिसमें 24 का मतलब है कि अभी एक बचके 30 मिनिट हो रहे हैं तो इसका मतलब यानि देड़ बज़ रहे हैं तो वह थार्टीन ठीक है इस तरह का वह फॉर्मेट दिखा रहा होगा अगर मैं यह चाहता हूं कि 12 12 करके हो तो फिर वह एम और पी एम को शो करेगा मुझे तो अभी यह पी एम को शो कर रहा है तो इसका मतलब है कि यह दिन का एक बज़ रहा है ठीक है एक बज़ के 30 मिनट यानि देड़ बज़ रहा है ठीक है वो यह शो कर रहा है पागिस्थानी टाइम पर आप किसी बी यहां से कोई से भी कंटी सिलेक कर सकते है इसी तरह डेट की बी अलग-अलग फॉमेटिंग है कि आपने डेट किस सारा शो करन है पहले हमारे पास मंत आ रहा होता है फिर हमारे पास डे आ रहा होता है फिर हमारे पास यह रहा होता है लेकिन हमने जो नॉमली सीखा भी होता है हम पहले डेड लिखते हैं फिर मत लिखते हैं और फिर क्या यह लिखते हैं तो इसके भी हम इसमें भी हम बहुत सारी सारी की च आ रहे हैं अच्छा अब मैं लिख जाता हूँ सॉरी यह मैंने एक डेट लिख दी ट्वेल्फ डेश तीरो फॉर इंट्टू टूरंट्वेंटी इसे देखें खुद एपरिल सेलेक कर लिए है अब मैं इसी सेल पर जाके इसको मैं चेंज भी करने की कोशिश कर सकता हूं मैं क्या करता हूं इसको चेंज करता हूं ठीक है इसने ट्वेल्फ मार्श यह ले लिया मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं ठीक है मैं इसको इस फॉर्मेट में लिख सकता हूं यह देखें अब इसना बता दी कि बाई कौन सी डेट थी यह संड़े ट्वेल्फ एपरिल थी ठीक है मैं इसको यहां से भी बदल सकता हूं यह शॉर्ट डेट है और यह लॉंग डेट है शॉर्ट डेट में हमारे पास डे शो नहीं होता है लॉंग डेट में हमारे पास उसका डे भी शो हो जाता है साइंटिफिक में हमारे पास क्या होता अगर एक बहुत बड़ी वैल्यू है ज चाहता हूं कि भाई इतनी बड़ी वैल्यू मुझे नी दिखे मैं चाहता हूं इसको वन पॉइंट टू कुछ दिखे या वन दिखे मुझे ठीक है मैं चाहता हूं इसके जीरो कम हो जाए तो मैं इदर जाके क्या करूंगा इसको साइन्टिफिक लिख दूँगा तो इसका मत इसने कस्ट्रम ले लिए अगर मैं इसको फ्रेक्शन में ले लूँ कि सॉरी इसने किस तरह इसने शो कर दिया फ्रेक्शन में शो कर दिया जैसे हम डिवाइड करके निकाल रोते थे बच्बंद में तीक है इसमें सारी शीद हमने देख ली हैं स्पैसेफिक भी नंबर्स के इसको भी आपने की यह देख सकते हैं ठीक है यह रूपीज को लिखने की है यह दे मन्ट ठीक है कस्ट्रम में जाके हम इस तरह भी लिख सकते हैं अगर मैं इह चाहता हूं कि यह जो मेरे पास संड़े 12 तो यह सारे मेरे पास चल सकते हैं अब मैं यह डेसिमल्स आपको मैंने बन करना बता दी है ठीक है नमबर पोर्शन आज हमने कवर कर लिया है इसके बाद हम चलेंगे स्टाइल्स पे स्टाइल्स पे जाने के बाद फिर हमारा अगला टार्गेट हुआ सेल्स और फिर इसकी फॉर्मेटिंग देखेंगे इंसर्ट और डिलीट और फिर एडिटिंग बजाएंगे ठीक है थैंक यू